हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं, जो है user of book keeping and accountancy. Means ये जो Book Keeping का मीनिंग मैं आपको काफ़ी लेक्चर से बता रहा हूँ, या फिर Accountancy है, इसको यूज़ कौन करता है, इसकी पर्पस क्या है, मतलब हमें क्यों बनाना पड़ता है Book Keeping and Accountancy. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उसके पहले मैं आपको एक बात और बता दूँ, Book Keeping तो हमने समझ लिया है, book keeping means recording the business transaction. अब Book Keeping का यूज़ करके हम बनाते हैं Accountancy, और Accountancy में आता है profit and loss account and balance sheet. मैंने आपको ऑलरेडी भी ये बताया है कि हम दो स्टेटमेंट बनाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट। तो यूज़र्स कौन होते हैं जो इस प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट और जो Book Keeping की इंफॉर्मेशन है उसको कौन यूज़ करता है, वो किसके लिए हेल्पफुल है, वो हम यहाँ पे सीखने जा रहे हैं। और ये जो यूज़र्स होते हैं, आपको अभी आप स्टडी मटेरियल जब पढ़ोगे तो उसमें बहुत से जगह पे आपको यूज़र्स का रेफरेंस दिया होता है, तो इनको आपको अच्छे से समझना ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि यूज़र्स कौन होते हैं और उनकी ज़रूरत क्या है। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो होता है उसे बनाता कौन है। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कौन बनाता है? कंपनी बनाती है, या फिर कोई भी बिजनेसमैन है, कौन सा भी Business है, वो क्या करते हैं अपने financial statement means book keeping और Accountancy को बनाते हैं। तो चलिए अभी एक कंपनी, सपोज अपने एग्जांपल में ये कंपनी है, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं, इन्होंने बनाया है बुक्स ऑफ अकाउंट। तो इनके पास चलते हैं और इनसे कुछ पूछते हैं हम कि Book Keeping आप क्यों बनाते हो, क्या पर्पज़ है आपका, ठीक है। तो सपोज़ ये आप हो और आप चल, आप हम जा रहे हैं कहाँ पे, कंपनी के पास, और कंपनी के पास जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा अकाउंटेंट। अकाउंटेंट कौन होता है? जो कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स को प्रिपेयर करता है, ठीक है, बुक्स ऑफ अकाउंट भी बनाता है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बनाता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट। तो हमने इस अकाउंटेंट से पूछा, इस कंपनी का ये अकाउंटेंट है, मीन्स कंपनी का Employee है, ठीक है, यहाँ पे वो क्या करता है, बुक्स ऑफ अकाउंट बनाता है। तो मैंने उससे पूछा कि ये आप बुक्स ऑफ अकाउंट किसके लिए बनाते हो, तो वो अब हमें बताएगा कि यूज़र्स कौन-कौन होते हैं इस बुक्स ऑफ अकाउंट, जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट बना है, ठीक है, इसका यूज़ कौन करता है और ये बनाने के लिए किसका हेल्प होता है। जो हमने Book Keeping पढ़ा ना, Book Keeping जो ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करते हैं उसकी मदद से ये बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस बनाया जाता है। तो देखिए अभी यूज़र्स कौन-कौन होते हैं यहाँ पे देख लेते हैं, यूज़र्स कौन-कौन होते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट के।
तो उसने सबसे पहले हमें बताया कि Shareholder, सबसे पहला यूज़र है, बोलता है Shareholder है। Shareholder कौन होते हैं? Shareholder वो होते हैं जो कंपनी में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं। Shareholder जो होते हैं ये पैसे देख रहे, ये पैसे अपने क्या करेगा, वो कंपनी में इन्वेस्ट करता है, उसे हम बोलते हैं Shareholder. ठीक है, तो ये अगर Shareholder है तो इसको तो पता होना चाहिए कि कंपनी का प्रॉफिट कितना है, कंपनी के पास कितने असेट्स है, कंपनी की क्या लायबिलिटी है, वो तो इस Shareholder को पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हमारा कौन यूज़र है? Shareholder है कंपनी का, ठीक है, बुक्स ऑफ अकाउंट का। दूसरा देखते हैं, दूसरा है यहाँ पे Management. Management कौन होते हैं? Management का मतलब होता है, देखिए यहाँ पे एक मैनेजर दिख रहा है और इसके सामने बहुत जन दिख रहे हैं यहाँ पे। तो management means a person who manage the other persons. ये मैनेजर क्या करते हैं, कंपनी जो कंपनी है, एक कंपनी में मैनेजर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, उनके एम्प्लॉय को, उनके स्टाफ्स को मैनेज करते हैं ताकि उनका Business जो है एक्टिवली परफॉर्म कर पाएँ। तो ये मैनेजर्स जो होते हैं वो भी काफ़ी टाइम ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है हमारा profit and loss account, balance sheet वगैरह, उनको वो यूज़ करते हैं। तो एक यूज़र और कौन हो गए हमारे, Management हो गई। Employee, Employee कौन होते हैं, जो इस कंपनी में काम करते हैं, ठीक है। तो Employee देखिए यहाँ पे Employee ये सब कंपनी में काम करते हैं। अब Employee को इसकी ज़रूरत क्यों पड़ गई, उसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट से क्या मतलब है? तो उसे भी मतलब है because ये जो Employee है यहाँ पे इस कंपनी में काम कब करेंगे, जब ये कंपनी का ग्रोथ अच्छा होगा। Because ये Employee जो काम करते हैं इस कंपनी में, जब उन्हें पता है कि ये कंपनी का ग्रोथ अच्छा है, कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, इन फ्यूचर उनकी सैलरी इंक्रीज़ होके मिलेगी, उनका फ्यूचर यहाँ पे सिक्योर्ड है, तो वो इस कंपनी में काम करेंगे। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो होता है उनके यूज़र एक और होते हैं, कौन होते हैं, Employee भी होते हैं। और देखते हैं कौन हो सकता है, Investor. Investor कौन होता है? Investor means a person who investing the fund in the company, ठीक है। ये इन्वेस्टर जो होते हैं वो कंपनी में अपना पैसा लगाते हैं, तो उन्हें ये तो पता होना चाहिए कि कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा है, कंपनी का रिजल्ट क्या है, कंपनी के पास कितनी असेट्स है, कितनी लाइबिलिटी है, कंपनी इन फ्यूचर ग्रोथ करने वाली है कि नहीं। तो ये सब कंपनी है, ठीक है, इसमें ये इन्वेस्टर ने पैसा इन्वेस्ट किया है, तो इसके लिए इन्वेस्टर भी क्या होते हैं, यूज़र्स होते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट के। जब भी मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलता हूँ तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब है profit and loss account and balance sheet. और भी यूज़र हैं जैसे Bank. Bank क्या करती है, Bank कंपनी को लोन देती है। सपोज कंपनी के पास फंड, इतने फंड नहीं है कि वो अपना Business रन कर सके, तो ये कंपनी जो है ये Bank से क्या कर सकती है, लोन ले सकती है। तो Bank को ये तो पता होना चाहिए कि इनका प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट कैसा है, इन फ्यूचर ये हमारे पैसे रीपे कर पाएंगे कि, कि नहीं कर पाएंगे। इसीलिए Bank भी जो क्या होता है, यूज़र्स होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट का।
एक और होता है Suppliers. ये जो कंपनी है, ठीक है, ये कंपनी है, सप्लायर जो होते हैं कंपनी को रॉ मटेरियल सप्लाई करते हैं, ठीक है, तभी तो कंपनी प्रोडक्शन करके अपने गुड्स को क्या करती है, सेल करती है मार्केट में। तो ये सप्लायर को भी पता होना चाहिए कि कंपनी का कितना प्रॉफिट है, कितना लॉस है, क्योंकि बहुत टाइम क्या होता है, ये जो सप्लायर होते हैं अपने गुड्स जो है कंपनी को क्रेडिट पे बेचते हैं, मीन्स उधारी पे, उधारी पे ये कंपनी को अपने गुड्स को सेल करते हैं। तो इन्हें ये तो पता होना चाहिए कि जिनको कंपनी उधारी पे सेल कर रही है, ये सप्लायर जो इनको उधारी पे कंपनी को दे रहे हैं पैसे, रॉ मटेरियल दे रहे हैं उधारी पे, तो जो पैसा है उन्हें वापस मिल पाएगा कि नहीं वो रॉ मटेरियल का। इसके लिए सप्लायर भी क्या होते हैं, एक यूज़र होते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट के। और Government, Government भी यूज़र है फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, because ये जो Government है ये कंपनी का जितना प्रॉफिट होगा उतना ज़्यादा Government को टैक्स मिलेगा। तो ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो Government भी चेक करती है ताकि Government को जो है टैक्स प्रॉपरली मिल सके। तो यहाँ पे मैंने आपको कुछ यूज़र्स बता दिए कि हमें जो कंपनी का अकाउंट्स हम बना रहे हैं, Book Keeping जो हम लोग पढ़ रहे हैं, वो पढ़ने की ज़रूरत क्यों है और वो किसके लिए यूज़फुल है। तो मैंने यहाँ पे बता दिया, Shareholders के लिए है, Management के लिए है, एम्प्लॉय के लिए है, इन्वेस्टर के लिए है, बैंकर्स के लिए है, Suppliers के लिए है, Government के लिए है। क्या सर इतने ही यूज़र हैं? नहीं, यूज़र बहुत हो सकते हैं जिनको हम यहाँ पे इलस्ट्रेशन में मैं सब यूज़र्स के नाम यहाँ पे नहीं लिख सकता, ठीक है। तो एक मैंने आपको यहाँ पे जस्ट एग्जांपल बताया कि इतने यूज़र हो सकते हैं, इसके अलावा भी बहुत यूज़र होते हैं जो कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को यूज़ करते हैं। देखिए अभी मैं यहाँ पे कुछ और आपको बता देता हूँ। जैसे ये Business है आपका, Business में ट्रांजेक्शन होते हैं, सेल्स और क्या हो सकता है, परचेज एक्सपेंस, और भी बहुत तरह के ट्रांजेक्शन होते हैं। बट ये सेल और परचेज का यूज़ करके आप क्या फाइंड आउट कर सकते हो, प्रॉफिट। प्रॉफिट या फिर लॉस भी हो सकता है कंपनी को, ठीक है। सपोज प्रॉफिट है तो प्रॉफिट के लिए फिर क्या होते हैं, यूजर्स होते हैं, या फिर कंपनी का प्रॉफिट या फिर कंपनी का स्टेटमेंट जो होता है उनको चेक कौन करता है, उनको देखता कौन है, किसके लिए यूजफुल है, यूजर्स के लिए। यूजर्स कौन कौन हो सकते हैं, Shareholders हो सकते हैं, Investors हो सकते हैं, Management हो सकते हैं, Suppliers हो सकते हैं एंड Creditors. Creditors मतलब जो उधारी पे सप्लाई करता है गुड्स उसे हम क्रेडिटर बोलते हैं, या फिर एम्प्लॉय भी हो सकते हैं, Government भी हो सकती है, बैंक्स भी हो सकते हैं। तो ये जो है कुछ यूज़र्स हैं किनके, कंपनीज़ के या फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट के। तो आपको ये मैंने जस्ट इलस्ट्रेशन बताया है, आपको ये अभी याद रखना है कि कंपनी के यूज़र्स कौन होते हैं, ठीक है, क्योंकि इनका रेफरेंस जो है आपके बुक में बहुत बार आने वाला है। तो I think आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा, ये आपको यूज़फुल होगा। Thanks for watching और वीडियो, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में अपने।